So hey there I am Shivay and you are on Sasta explainer. दोस्तों, आज जिस मूवी को हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं उसका नाम है द ब्रास टी पॉट, जो कि रिलीज हुई थी ईयर 2012 में। मूवी को स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता दें कि यदि आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल सस्ता explainer को यूट्यूब पर सर्च करके सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि वहां पर हम इससे भी तगड़ी तगड़ी मूवीज को एक्सप्लेन करते हैं। तो मूवी स्टार्ट होती है और हम एक आलसी बेरोजगार कपल को देखते हैं जिनका नाम जॉन और एलिस है। हालांकि जॉन तो एक कॉल सेंटर में जॉब करता है, परंतु उसका रोजगार ऑलमोस्ट बेरोजगार के बराबर ही है, क्योंकि ना तो उसे ज्यादा पैसे मिलते हैं, इसके साथ साथ तरह तरह से उसका बॉस उसे टॉर्चर करता रहता है, आ मेंटली टॉर्चर। और दूसरी तरफ जो एलिस है वो बिल्कुल नल्ली बैठी है और उसके पास कोई भी काम नहीं है, जिस वजह से इनकी फाइनेंशियल कंडीशन काफी ज्यादा खराब हो गई है और इन्होंने काफी समय से अपने रूम का रेंट भी नहीं दिया है, जिस वजह से इनका रूम ओनर आकर के इन्हें अक्सर परेशान किया करता है। और इसी वजह से इन दोनों के ज्यादा कोई खास दोस्त भी नहीं थे। हाँ, लेकिन एक दो लोग थे जो कि इनके बेस्ट फ्रेंड थे और इन्हीं के घर आज ये लोग पार्टी में जा रहे हैं। यहाँ पर काफी ज्यादा ये लोग एंजॉय करते हैं, परंतु जॉन इतनी ज्यादा ड्रिंक कर लेता है कि अगले दिन उसे उल्टियां होने लगती हैं। जिसके बाद ये लोग शॉपिंग करने के लिए मार्केट जा रहे थे, परंतु जॉन अपनी कार को इतना तेज ड्राइव कर रहा था जिस वजह से उसका छोटा सा एक्सीडेंट हो जाता है और पुलिस इन्हें रोक लेती है। हालांकि जब ये लोग रुके हुए थे तभी एलिसन की नजर पड़ती है पास में एक ओल्ड लेडी पर, जो कि एक कचरे के डिब्बे से एक ब्रॉस टी पॉट को निकाल करके अपने साथ ले जा रही थी। एलिसन पहली ही नजर में उस टी पॉट को बहुत ज्यादा पसंद कर लेती है और कैसे भी करके उस टी पॉट को पाना चाहती थी, जिसके बाद वो भी उसके पीछे पीछे चली जाती है और सही मौका देख करके उस टी पॉट को चुरा लाती है। जिसके बाद हम देख पाते हैं कि वो उसे कितना ज्यादा पसंद आता है कि वो हमेशा हर पल उसे अपने साथ ही रखती है। और इसी चलते एक दिन एलिस जब अपने बालों को कर्ल कर रही थी तभी अचानक से वो डिवाइस उसे टच हो जाती है और उसे थोड़ा सा हर्ट हो जाता है। लेकिन इतने में ही एलिस को उस टी पॉट से कुछ आवाज आई, जिसके बाद जब वो उस टी पॉट को खोलती है तो उसके अंदर पैसे पड़े हुए थे। एलिस बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाती है ये देख करके कि अभी तक तो इसमें कोई भी पैसे नहीं थे, अचानक से इसमें पैसे कहाँ से आ गए। जिस पर वो ऐसा गेस करती है कि शायद उसे हर्ट हुआ जिस वजह से इसमें पैसे आए। जिसके बाद वो एक बार फिर से अपने आप को थोड़ा सा हर्ट करती है और वो नोटिस करती है कि उस टी पॉट में एक बार फिर से पैसे आ गए और अब तक उसे रियलाइज हो चुका है कि उसे हर्ट करने के ही पैसे मिल रहे हैं। जिसके बाद वो तरह तरह से अपने आप को हर्ट करना स्टार्ट कर देती है और बहुत सारे पैसे कमाने लगती है। और कुछ देर के बाद जॉन जब घर पर वापस आता है तो बेचारा बहुत ज्यादा दुखी था, क्योंकि आज उसे उसकी जॉब से निकाल दिया गया है। पर जब वो घर आकर के देखता है कि उसकी वाइफ बहुत ज्यादा जख्मी हालत में बेड पर पड़ी हुई है तो उसे कुछ भी समझ नहीं आता कि आखिर उसकी वाइफ के साथ क्या हुआ। तो होश में आने के बाद एलिस उसे सब कुछ बताती है, पर अभी भी जॉन को घंटा कुछ समझ नहीं आ रहा था तो एलिस उसे एक पंच मार करके उस टी पॉट के अंदर से पैसे निकलते हुए दिखाती है। तब जा करके जॉन को कुछ समझ में आया और अब तक ये दोनों ही सब कुछ समझ चुके हैं, तो दोनों ही एक दूसरे को तरह तरह से हर्ट करने लगते हैं और बहुत सारे पैसे उस टी पॉट से निकालने लगते हैं। लेकिन कुछ देर के बाद जॉन को ये बात समझ में आती है कि इसके अंदर से बस पैसे निकालते रहो और अपनी लाइफ को एंजॉय करते रहो, इसका जरूर कुछ ना कुछ नुकसान जरूर होगा। लेकिन एलिस को इस चीज में काफी ज्यादा मजा आ रहा था तो वो कुछ भी सुनने के मूड में नहीं थी। जिसके बाद हम देखते हैं अगले दिन जब वो सोकर उठती है तो उसे जॉन का लिखा हुआ एक लेटर मिलता है, जिसमें उसने लिखा था कि अगर ये टी पॉट उसके पास रहा तो जरूर हम लोग एक दूसरे की जान ले लेंगे, इसलिए मैं इसे वहीं पर छोड़ने जा रहा हूँ जहाँ से मैं लेकर आया था। दूसरी तरफ हम जॉन को देख पाते हैं जो कि वहाँ पर पहुंच भी गया हुआ था, परंतु वो दुकान बंद थी जिस वजह से वो वहाँ पर नहीं ले जा पाता।
और इसके बाद वो सीधा एक लाइव शो में चला जाता है, जहाँ पर एंटीक चीजों को दिखाया जा रहा था। दूसरी तरफ हम देखते हैं एक चाइनीज पर्सन को, जो कि इस टी पॉट को देखते ही बिल्कुल हैरान हो जाता है, जैसे मानो वो इस टी पॉट के बारे में बहुत कुछ जानता हो। खैर अब वो टी पॉट कहीं जा तो सकता नहीं, तो जॉन वापस घर पर ले आता है, लेकिन वो अपनी वाइफ से प्रॉमिस लेता है कि हम लोग इससे बस वन मिलियन डॉलर ही निकालेंगे, उसके बाद हम इसे कहीं ना कहीं फेंक आएंगे, जिस पर उसकी वाइफ भी मान जाती है। और इसके बाद से ही ये लोग तरह तरह से अपने आप को हर्ट करना स्टार्ट कर देते हैं, लाइक वैक्सीन करा करके, खुद को जला करके, टैटू बनवा करके और तरह तरह के तरीके। और इसके अलावा ये लोग जब कभी भी इंटीमेट होते थे एक दूसरे को तरह तरह से टॉर्चर करते थे और तरह तरह का प्लेजर लेते थे ताकि इन्हें और भी ज्यादा हर्ट हो और इससे काफी ज्यादा पैसे निकले। खैर इस चीज से लोग काफी ज्यादा पैसे अर्न कर रहे होते हैं और अपने पास कलेक्ट भी कर रहे होते हैं। लेकिन इसी बीच हम देखते हैं दो अजीब से लोग एक दिन इनके घर आते हैं, जो कि आओ देखते हैं ना ताओ और जॉन को कूटना स्टार्ट कर देते हैं और बीच में बता रहे होते हैं कि वो पॉट हमारा है क्योंकि हमारी दादी ने वो हमारे लिए निकाला था, पर पता नहीं किसने उसे चुरा लिया और अब इस समय तुम लोगों के पास है तो तुम्हें वो पॉट मुझे देना पड़ेगा। और यहाँ पर दूसरी तरफ एलिस नोटिस करती है कि वो लोग जब जॉन को मार रहे हैं तो उस पॉट के अंदर बहुत सारे पैसे निकल रहे हैं, जिसके बाद वो उन पैसों को निकाल करके उन दोनों को दे देती है और कहती है कि वो पॉट अब हमारे पास नहीं है क्योंकि हमने उसे किसी को बेच दिया। ये बात सुन करके वो दोनों भी वहां से चले जाते हैं और अब इनके मन में कहीं ना कहीं क्यूरियोसिटी आने लगती है कि आखिर ये पॉट है क्या चीज। जिसके बाद ये लोग जाते हैं लाइब्रेरी में और वहां पर रखी हुई एंटीक बुक की हेल्प से इस पॉट के बारे में पता लगाते हैं, जिस पर उन्हें पता चला कि ये पॉट जीसस क्राइस्ट से भी पहले के समय का है, लेकिन इस बुक में एक पेज फटा हुआ था। दोस्तों ये पेज किसी और ने नहीं बल्कि एलिस ने ही फाड़ा था, क्योंकि उसमें इस पॉट के सारे कॉन्स लिखे हुए थे और वो नहीं चाहती थी कि जॉन किसी भी कॉन को देख करके इस पॉट को यूज करने से मना करे। खैर अब इनकी फाइनेंशियल कंडीशन काफी ज्यादा अच्छी हो रही थी और ये लोग अपनी लाइफ को बहुत ज्यादा एंजॉय करने लगते हैं। इस बीच इनके काफी ज्यादा अमीर अमीर दोस्त भी बनते हैं और ये इनके सामने तरह तरह से अपने पैसों का शो ऑफ किया करते हैं। और इसी चलते एक दिन जब इन दोनों ने अपने घर में एक पार्टी रखी हुई होती है तभी वो चाइनीज पर्सन वहां पर आ जाता है और वो उन्हें आगाह करता है कि तुम लोग बहुत ज्यादा गलत कर रहे हो, ये काम अभी ही बंद कर दो वरना तुम लोग बड़ी मुसीबत में फंस जाओगे। एलिस जब समझ जाती है कि ये पॉट की बात कर रहे हैं तो उनसे ज्यादा कुछ बात किए बिना अपने डोर को बंद कर लेती है ताकि वो उससे पॉट ना छीन ले। और उसी रात हम देखते हैं जो उनका मकान मालिक होता है वो उनकी बातें सुन लेता है कि आखिर ये लोग इतने अमीर हो कैसे रहे हैं, जिसके बाद वो उनका पॉट चुरा करके भागने की कोशिश करता है लेकिन वो भाग नहीं पाता, जिसके बाद गुस्से में वो उस पॉट पर कार चढ़ा देता है, लेकिन फिर भी उस पॉट को कुछ नहीं होता। ये बात इन्हें काफी ज्यादा अजीब लगती है कि उस पॉट पर पूरी पूरी कार चढ़ गई लेकिन फिर भी उस पॉट पर एक खरोच तक नहीं आई। जिसके बाद इस पॉट का राज जानने के लिए अगले ही दिन वो लोग उस चाइनीज पर्सन के पास पहुंच जाते हैं, जिस पर वो चाइनीज पर्सन उन्हें खास कुछ तो नहीं बताता, बस उन्हें आगाह जरूर करता है कि इस पॉट को यूज करना बंद कर दो वरना तुम लोग अपनी लाइफ से हाथ धो लोगे। एलिस जिसे अब पैसों का इतना ज्यादा लालच हो गया था कि वो किसी का भी कुछ नहीं सुनना चाहती थी, जिसके बाद वो उन्हें टी पॉट ना वापस करके वापस अपने घर ले आती है और एक बार फिर से ये लोग एक दूसरे को हर्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। इन्हें एक दूसरे को काफी ज्यादा हर्ट करने के बावजूद भी पैसे थोड़े कम मिलने लगे थे, तो एलिस सोचती है कि शायद इन्हें अब कुछ ज्यादा हर्ट करना पड़ेगा तभी थोड़े ज्यादा पैसे मिलेंगे। तो इस बात के लिए वो अपने ही हस्बैंड जॉन को एक बड़े से बॉडी बिल्डर आदमी से लड़वा देती है, जिसके बाद वो उसे धर कूटता है। हालांकि पैसे तो बहुत ज्यादा मिलते हैं परंतु उसकी ऐसी की तैसी हो जाती है।
और इसके अगले ही दिन हम देखते हैं वो चाइनीज़ पर्सन उसके पास एक बार फिर से आता है और जॉन को ये बात रियलाइज़ कराता है कि देखो तुम लोग उस टी पॉट के कब्जे में आ रहे हो, ऐसे करके तुम लोग खुद को ही बर्बाद कर लोगे। लेकिन फिर भी जॉन नहीं मानता और एक दिन एलिस को ये रियलाइज़ होता है कि ये टी पॉट आपको इस बात के भी पैसे देगा कि अगर आपके सामने कोई हर्ट होता है तो। तो ये बात उसके माइंड में एक आइडिया का काम करती है और वो अपनी कार से एक इनोसेंट पीपल को हर्ट करने जा रही थी। ये बात जब जॉन देखता है तो उसे समझ में आ जाता है कि आखिर एलिस करने क्या जा रही है। तो वो उसकी स्टेयरिंग घुमा करके किसी तरह से उस इनोसेंट बंदे को बचा लेता है। तो ये देख करके एलिस को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया कि जॉन उसकी बात नहीं मान रहा, जिसके बाद वो उससे बदतमीजी करने लगती है और बहुत ही उल्टे सीधे वर्ड्स में बात करने लगती है। लेकिन ये लोग नोटिस कर पाते हैं कि वो टी पॉट इन्हें उल्टा सीधा बोलने के भी पैसे दे रहा है, क्योंकि दोस्तों इस तरह से उन्होंने हर्ट किया था, लेकिन फिजिकली नहीं, मेंटली। तो मेंटली हर्ट के भी पैसे मिलेंगे, जिसके बाद वहीं पर ही एलिस और जॉन एक दूसरे को बुरा बुरा बोलना स्टार्ट कर देते हैं। हालाँकि वो लोग पैसे तो बहुत ज़्यादा कमाते हैं, पर इस बीच उन लोगों ने वो बातें भी कह दी थी जो कि इन्हें कभी भी एक दूसरे के साथ नहीं कहनी चाहिए थी। एलिसन ये भी बता देती है कि इसके पहले उसका अफेयर उसके ही मकान मालिक के साथ चलता था और इसके अलावा बहुत सारी बातें। ये सुनकर के इन दोनों के रिलेशन के बीच थोड़ी सी दरार आ जाती है। खैर, इस चीज़ से इनका रिलेशन तो खराब हो ही जाता है और ये लोग डिसाइड करते हैं कि ये लोग आसपास के लोगों का भी रिलेशन खराब करेंगे ताकि और भी ज़्यादा पैसे कमा सके। जिसके बाद ये दोनों ही आस पड़ोस के लोगों के बीच आग लगवा देते थे और उनका बना बनाया घर बिगाड़ देते थे, जिससे ये लोग काफ़ी पैसे तो कमाते थे, पर कुछ समय के बाद जॉन को रियलाइज़ हो जाता है कि ये लोग गलत कर रहे हैं और इस बात के लिए वो एलिस को रोकता भी है, पर एलिस तो पैसों के लिए बिल्कुल अंधी हो गई थी। उसे घंटा फ़र्क नहीं पड़ता कि किसी के साथ क्या होता है, बस उसे पैसे मिल रहे हैं, ये उसके लिए इनफ है। और अब तो उसके पैसों की भूख इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि वो ये डिसाइड करती है कि वो लोगों की जान भी ले लेगी। और इस बात के लिए वो जॉन को बताती है कि हमारे आसपास कितने सारे क्रिमिनल रहते हैं, हमें उन्हें मार देना चाहिए, हम सिर्फ़ ये पैसों के लिए नहीं करेंगे। इसके अलावा ये तो एक समाज सेवा भी है ना, क्योंकि वो क्रिमिनल्स इतने ज़्यादा गंदे हैं कि उन्हें मारना ही सही रहेगा, इससे हमें पैसे भी मिल जाएँगे और समाज से क्रिमिनल्स का सफाया भी हो जाएगा। बेचारा जॉन जो कि ये सब कुछ नहीं चाहता है, लेकिन फिर भी उसे अपनी वाइफ की वजह से सब करना पड़ रहा है। और एक दिन बातों ही बातों में जॉन एलिस से पूछ लेता है कि उससे किससे ज़्यादा प्यार है, उस टी पॉट से या फिर जॉन से, जिस पर एलिस कोई भी रिप्लाई नहीं करती। तो इस पर जॉन को उसका आंसर मिल गया और अब बेचारा बहुत ज़्यादा टूट गया है तो वो सीधा उसी चाइनीज़ पर्सन के पास जाता है और उनसे कहता है कि आखिर इस टी पॉट से छुटकारा पाने के लिए करना क्या पड़ेगा, जिस पर वो बोलता है कि वो टी पॉट मुझे ला कर दो ताकि मैं उसे डिस्ट्रॉय कर सकूँ। जॉन भी ये बात मान लेता है और इसके बाद सीधा घर जाता है, पर घर जाकर के उसे वही पेज मिल गया जो कि एलिस ने बुक से फाड़ लिया था। उस पेज में उसने पढ़ा कि इस टी पॉट को यूज़ करने के क्या क्या नुकसान है और उसे बहुत ज़्यादा दुख होता है कि उसकी वाइफ ये सब कुछ जानती थी पर फिर भी उसने नहीं बताया। खैर, उसी रात वो टी पॉट भी जो उनका रूम ओनर था वो चुरा ले जाता है, जिसके बाद वो लोग बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं कि चलो उनके सर से बला टली। पर अगले ही दिन उन्हें ध्यान आया कि इस टी पॉट से कर्ज तभी हटेगा जब ये लोग खुद किसी को अपने हाथों से दें, चोरी किए हुए पर इनका कर्ज नहीं हटेगा। जिसके बाद अगले ही दिन ये लोग उस रूम ओनर के पास पहुँच जाते हैं, पर ये देखते हैं कि जो उनका रूम ओनर है वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा इंजर्ड है, शायद उसने भी पैसे निकालने की कोशिश की होगी और वो उन्हें गन पॉइंट पर ले लेता है। इतने में ही उसकी वाइफ भी आ जाती है जो कि उसे गन पॉइंट पर ले लेती है और इतने में ही वो दोनों सनकी भी वहाँ पर आ जाते हैं, जो कि इन सभी को गन पॉइंट पर ले लेते हैं, जिसके बाद फायरिंग होनी स्टार्ट हो जाती है और वहाँ पर मौजूद सभी लोग एक दूसरे को मार देते हैं, सिवाय इन दोनों के। हालाँकि इससे पैसे तो बहुत ज़्यादा मिलते हैं, लेकिन अब तक इन्हें समझ में आ गया है कि ये लोग बहुत ज़्यादा गलत कर रहे थे, जिसके बाद टी पॉट लेकर के वो उसी चाइनीज़ पर्सन को दे देते हैं, जिसके बाद हम देखते हैं वो चाइनीज़ पर्सन उस टी पॉट को समुद्र में डाल देता है, ताकि अब दोबारा ये किसी के भी हाथ न लगे और किसी की भी लाइफ बर्बाद ना हो। खैर, इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। मूवी आपको कैसे लगी हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना और ऐसी ही और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग मूवीज़ के लिए हमारे चैनल सस्ता explainer को यूट्यूब पर सर्च करके सब्सक्राइब करें और मुझसे बात वगैरह करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। मेरी insta आईडी है आपका शिवाय, जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रही है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, signing off.